Good morning students. Today we are going to discuss the present perfect continuous tense. प्यारे बच्चों, ये प्रेजेंट सीरीज का लास्ट टेंस है। हम प्रेजेंट इंडेफिनिट को ऑलरेडी देख चुके हैं, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस को भी, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को भी देख चुके हैं और हमने उनके यूजेस भी देख लिए हैं। तो प्यारे बच्चों, इसी कड़ी में जो हमारा अंतिम टेंस है प्रेजेंट Perfect Continuous Tense, आइए आज हम इसको डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताता हूं। This tense is used to describe, प्यारे बच्चों इस टेंस का प्रयोग किया जाता है डिस्क्राइब एन एक्शन, ऐसे एक्शन को डिस्क्राइब करने के लिए दैट बिगिन इन पास्ट, जो कि अतीत में शुरू हुआ, यानी पास्ट में उसकी शुरुआत हुई, इज स्टिल कंटिन्यूइंग, लेकिन अब भी जारी है, and may be extended into future, और हो सकता है आगे भविष्य में भी वो एक्शन चलता रहे। तो प्यारे बच्चों, डेफिनेशन से ये बात स्पष्ट हो गई है कि इसमें एक्शन क्या है, पास्ट में शुरू हुआ, प्रेजेंट में अभी वो चल रहा है और फ्यूचर तक भी वो जा सकता है, यानी वो काम हो सकता है चलता रहे। आइए अब हम इसको, जो हमारे hindi के सेंटेंसेस होते हैं, हम उसके माध्यम से इस टेंस की पहचान सीखते हैं। तो प्यारे बच्चों, the sentences which end with the words से रहा है, से रहे हैं, से रही है, से रहा हूं, यानी ये अगर वाक्य में आ जाते हैं तो समझो वो वाक्य जो हैं, हमारे hindi के वाक्य जो हैं, वो प्रेजेंट Perfect Continuous Tense के वाक्य कहलाते हैं। अब आगे आप इसका एग्जाम्पल्स देखिए, यहां से बात आपको स्पष्ट हो जाएगी। वर्षा दो घंटे से हो रही है, से रही है, देखिए से रही है, यानी से मिलेगा आपको समय के बाद और रही है मिलेगा आपको बिल्कुल अंत में। अब प्यारे बच्चों, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि उसके hindi के वाक्यों के अंत में भी रहा है, रहे हैं, रही है आता है, लेकिन वहां पर समय नहीं होता। यानी वर्षा हो रही है, अगर ये वाक्य ऐसे होता तो फिर होता प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का। वर्षा दो घंटे से हो रही है तो इसका मतलब इसमें समय दे रखा है, टाइम दे रखा है, तो टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्यारे बच्चों, दो घंटे से वर्षा हो रही है, यानी अभी अभी भी हो रही है और पिछले दो घंटे से, मतलब यानी लगातार पास से ये एक्शन जो है वो जारी है और अब भी जारी है और हो सकता है फ्यूचर में भी रहे। नेक्स्ट आप एग्जांपल देख लीजिए, मतलब it has been raining for two hours. अगर हम इसको ट्रांसलेट करते हैं तो it has been raining for two hours. ये मैं आपको आगे बताऊंगा सेंटेंस स्ट्रक्चर के अंदर कि ये कैसे बना। मैं सुबह छह बजे से पतंग उड़ा रहा हूं, से रहा हूं, बस या यहीं से आपको समझ में आ जाएगा। तो से रहा हूं यानी यहां से पता लग गया कि ये वाक्य जो है वो प्रेजेंट Perfect Continuous Tense का वाक्य है। I have been flying kite since six A M. इसको जब हम ट्रांसलेट करते हैं तो ये हमारी ट्रांसलेशन बन जाती है। नेक्स्ट सेंटेंस देख लीजिए, वह 1970 से हिसार में रह रही है, से रह रही है, से रही है, तो से रहा है, से रहे हैं, से रही है, ये अगर वाक्य में आ जाते हैं तो समझो यानी समय के साथ कंटिन्यूटी भी है, तो समझो वो वाक्य जो है आपके प्रेजेंट Perfect Continuous Tense के वाक्य कहलाते हैं। She has been living in Hisar since 1970। तो प्यारे बच्चों, यहां से ये बात आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी कि प्रेजेंट Perfect Continuous Tense के वाक्यों, वाक्य मतलब होते कैसे हैं। यहां से बस आपको इतना मतलब समझ में आ जाना चाहिए। आप hindi के उन वाक्यों को देख करके बड़े आराम से रिकॉग्नाइज कर पाएं कि अरे ये वाक्य तो प्रेजेंट Perfect Continuous Tense का वाक्य है। आइए अब हम आपको इसके सेंटेंस स्ट्रक्चर के ऊपर और इसके रूल्स के ऊपर लेकर के चलते हैं। सबसे पहले हम आपको इसके रूल्स बताएंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, आइए अब रूल्स के बारे में देखते हैं। क्या-क्या नियम होते हैं, यानी कौन सी हेल्पिंग वर्ब यूज होती है, कौन सी मेन वर्ब यूज होती है और क्या यूज होता है इस टेंस में। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं हेल्पिंग वर्ब्स को। हेल्पिंग वर्ब्स को hindi में क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? सहायक क्रिया। क्या बोलते हैं? सहायक क्रिया। तो जैसे आपने प्रेजेंट Perfect Tense में देखा था वहां पर हैज और हैव थे, तो यहां पर एक नया वर्ड और ऐड कर दिया हमने, बीन, यानी हैज बीन और have been. तो दो हेल्पिंग वर्ब्स रहेंगे यहां पे, और हैज बीन का प्रयोग जो होगा वो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ होगा।
सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ। और सिंगुलर सब्जेक्ट में प्यारे बच्चों आई भी आता है, लेकिन आई के साथ जैसे हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में यूज नहीं किया वैसे यहां भी यूज नहीं होगा। आई के साथ और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ have been का प्रयोग होगा, यानी एक वचन कर्ता के साथ हैज बीन और आई और बहुवचन कर्ता के साथ में आप क्या लगाएंगे, have been का प्रयोग करेंगे। बहुत सिंपल है। अब आइए मेन वर्ब की बात करते हैं। तो प्यारे बच्चों, अब चूंकि ये कॉन्टिन्यूअस टेंस है, यहां आप ये फार्मूला याद रखें प्यारे बच्चों, जितने भी हमारे कॉन्टिन्यूअस टेंस हैं, यानी कुल मिलाकर के छह हैं, जैसे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस है, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस है, और तीन ये हमारे नीचे वाले, present perfect continuous, past perfect continuous and future perfect continuous, यानी छह कॉन्टिन्यूअस टेंस है प्यारे बच्चों। यानी जहां भी कॉन्टिन्यूअस आ गया तो समझो वहां पर मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आपने आईएनजी लगा देना है। यानी छह टेंस में तो मेन वर्ब आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से याद हो जाएगी कि जहां भी कॉन्टिन्यूअस का मतलब आपके सामने आया वैसे आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, अरे यहां पर तो मेन वर्ब जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगेगी। अब प्यारे बच्चों, इसमें जो तीसरा पॉइंट है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि ये टाइम से रिलेटेड है, क्योंकि इस टेंस में टाइम का भी प्रयोग होता है और यहां टाइम के लिए आपको दो चीजें दी गई हैं, दो एडवर्ब है, एक सिंस है और एक फॉर है। अब प्यारे बच्चों, टाइम को अगर देखा जाए तो टाइम जो है वो हमारा या तो पॉइंट ऑफ टाइम होता है, पॉइंट, पॉइंट ऑफ टाइम, और या होता है हमारा पीरियड ऑफ टाइम। अब पॉइंट ऑफ टाइम जो होता है, जो निश्चित हमारा समय होता है, यूं मान के चलो, उसके साथ हमने सिंस का प्रयोग करना है। और जो हमारा पीरियड ऑफ टाइम है, यानी दो घंटे से, एक घंटे से, चार दिनों से, पांच दिनों से, पिछले एक महीने से, दो महीने से, यानी जहां पर निश्चितता ना हो, उसके लिए आपने फॉर का प्रयोग करना है। अब बहुत बार सवाल ये आता है प्यारे बच्चों कि मॉर्निंग के साथ क्या यूज करें, नून के साथ क्या यूज करें, आपकी इवनिंग के साथ क्या यूज करें, तो ये दिमाग में आता है, क्योंकि बाकी चीजें तो समझ में आ जाती हैं। बाकी तो अगर मान लीजिए किसी ने कहा कि वह 1970 से दिल्ली में रह रहा है, तो नेचुरल सी बात है, निश्चित समय है, तो सिंस आएगा ही आएगा। प्यारे बच्चों, मॉर्निंग, नून, इवनिंग ये समय भी निश्चित ही होते हैं। अब सूर्योदय का समय जो है वो निश्चित होता है प्यारे बच्चों, नून का समय भी निश्चित है, अब शाम होने का समय भी निश्चित है। आप इनको अनिश्चित समय ना माने, तो ये भी पॉइंट ऑफ टाइम में आते हैं, तो इसलिए इनके साथ भी सिंस का प्रयोग किया जाता है। तो प्यारे बच्चों, ये थे हमारे तीन important rule present perfect continuous tense के लिए, और ये आपको याद हो गए होंगे। अब आइए हम सेंटेंस स्ट्रक्चर को देखते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये है हमारा सेंटेंस स्ट्रक्चर, यानी वाक्यों की बनावट कैसी होनी चाहिए। तो अफर्मेटिव सेंटेंस में देखेंगे तो सबसे पहले क्या आएगा प्यारे बच्चों, सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद आपकी हेल्पिंग वर्ब, या तो हैज बीन आएगी या have been आएगी, according to the nature of the subject. आपका सब्जेक्ट जैसा भी होगा वैसे हम हेल्पिंग वर्ब लगा देंगे। फिर उसके बाद आपकी मेन वर्ब आ जाएगी। मेन वर्ब में आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी का प्रयोग करेंगे। उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट आ जाएगा, और प्यारे बच्चों ऑब्जेक्ट आपका ऑप्शनल रहेगा, मतलब हर टेंस में ही यानी ऑब्जेक्ट ऑप्शनल होता है प्यारे बच्चों। अगर हमने पीछे के स्ट्रक्चर में अगर ये नहीं भी लिखा है तो ये याद रखो कि ऑब्जेक्ट है तो ठीक है, क्योंकि प्यारे बच्चों जब मैं आपको वर्ब्स के बारे में बताऊंगा तो आपको पता होना चाहिए कि वर्ब्स जो हैं वो ट्रांजिटिव भी होती हैं और आपकी इनट्रांजिटिव भी होती हैं। तो जो ट्रांजिटिव वर्ब जो होती हैं प्यारे बच्चों, ये बहुत मतलब एक सिंपल सी, वैसे तो बहुत डिटेल में बातें हैं ये, जो हमारी ट्रांजिटिव वर्ब होती है, यानी जिसे हम सकर्मक क्रिया भी कहते हैं, यानी ऐसी क्रियाओं के साथ में ऑब्जेक्ट जरूरी होता है प्यारे बच्चों। तो आपने देखा बहुत सारे मतलब सेंटेंसेस के अंदर ऑब्जेक्ट होता है तो बहुत सारे में नहीं भी होता। तो जहां पर वर्ब आपकी ट्रांजिटिव होती है वहां पर ऑब्जेक्ट होगा ही होगा। और अगर आपकी वर्ब इनट्रांजिटिव है यानी अकर्मक क्रिया है, अगर आपकी वर्ब इनट्रांजिटिव है, अगर वो सकर्मक नहीं है, वो अकर्मक है, अकर्मक मींस कर्म के बिना, तो वहां पर प्यारे बच्चों आपको ऑब्जेक्ट नहीं मिलेगा। तो इसीलिए बहुत सारे सेंटेंस, इसीलिए ये डिपेंड करता है वर्ब के ऊपर, ये जो आपकी मेन वर्ब होती है इसकी नेचर के ऊपर डिपेंड करता है कि ऑब्जेक्ट आएगा या नहीं आएगा। तो इसीलिए हम इसको क्या करते हैं, ऑप्शनल के रूप में रख लेते हैं। तो आइए अब इसका एक सिंपल सा कोई भी एक एग्जांपल ले लेते हैं। देखिए, she Has been living in Delhi since 1970. She has been living in Delhi since 1970. तो प्यारे बच्चों, she, she का क्या है? सब्जेक्ट। हैज बीन, अब शी जो है वो हमारा सिंगुलर भी है और बस यही हमने देखना था कि ये अगर एक वचन है तो उसके साथ क्या आएगा, हैज बीन आ गया। और फिर हम मेन वर्ब की, मेन वर्ब देखेंगे तो मेन वर्ब में क्या है यहां पर, लिविंग, यानी ये हमारी मेन वर्ब थी और इसके साथ हमने I N G लगाना था, तो हमने लास्ट की इसकी ई को हटा दिया तो लिविंग आ गया। इसमें ऑब्जेक्ट है नहीं प्यारे बच्चों। ये आपका क्या है, ये क्या है प्यारे बच्चों, शी हैज बीन लिविंग। अब आगे अगर हम सवाल करें तो लिविंग, लिविंग वेयर, यानी अगर वर्ब के बाद में अगर हम कोई सवाल करते हैं, वेयर से करते हैं, वाई से करते हैं, व्हेन से करते हैं, हाउ से करते हैं, यानी अगर इस तरह का सवाल वर्ब के बाद अगर हम करते हैं और जो आगे लिखा हुआ शब्द अगर आपके इन सवालों का जवाब है तो प्यारे बच्चों वो एडवर्ब ही होता है। तो ये एक एडवर्बियल फ्रेज है। क्या है ये? एडवर्बियल फ्रेज है, क्योंकि ये आपकी वर्ब के बारे में आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो प्यारे बच्चों, जब हम बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे कि एडवर्ब क्या होता है, आपका एडजेक्टिव क्या होता है, तो वहां पर ये बातें आपको डिटेल में बता दी जाएंगी। तो बस अब आप इस, बस इतना ही याद रखें। अब उसके बाद आपने लगाया सिंस और फॉर, सिंस और फॉर में से एक लगाना था। अब यहां पर मैंने देखा टाइम जो है वो हमारा पॉइंट ऑफ टाइम है, तो इसलिए हमने इसके साथ में लगा दिया सिंस, और सिंस के बाद में हमने टाइम लगा दिया। बहुत सिंपल है। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं नेगेटिव सेंटेंसेस। प्यारे बच्चों, बिल्कुल जैसा आपका अफर्मेटिव ऐसा ही है नेगेटिव भी, बस यहां पर क्या गलती हो जाती है प्यारे बच्चों, बच्चे जो हैं पहले सब्जेक्ट लगा देते हैं और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब भी लगा देते हैं, हैज बीन और have been, और फिर लगा देते हैं नॉट।
ये गलती नहीं करनी प्यारे बच्चों। इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर बड़ा ध्यान से देखो। ये आपका सब्जेक्ट आ गया, यहाँ पर हैज और हैव आ गया। अब बीन को हम पीछे ले गए हैं और नॉट को हम बीच में लेकर के आए, क्योंकि नॉट का स्थान वो तीसरा होता है। तो सब्जेक्ट हैज और हैव, उसके बाद नॉट, फिर उसके बाद बीन, उसके बाद आपकी मेन वर्ब आ गई, फिर वो आपका ऑब्जेक्ट आ गया ऑप्शनल, और फिर आपका सिंस और फॉर, और फिर आ, आपका टाइम आ गया। देखिए कोई भी एक आपका एग्जाम्पल ले लीजिए। She has not, has not been waiting, she has not been waiting for you for 3 hours. ये हो गया प्यारे बच्चों। अब यहाँ पर सब्जेक्ट she आ गया, हैज और हैव में से अब शी के साथ आपका लगेगा हैज लगेगा। अब उसके बाद आ गया आपका नॉट, नॉट भी आ गया, फिर हमने लगा दिया बीन लगा दिया, उसके बाद वर्ब वेट के साथ में हमने आईएनजी को लगा दिया, ये वर्ब आ गई हमारी। इसमें ऑब्जेक्ट दिया हुआ है प्यारे बच्चों, यू दिया हुआ है, ठीक है। और उसके बाद सिंस और फॉर में से आपको दिया हुआ है फॉर दिया हुआ है। क्यों दिया हुआ है फॉर? क्योंकि जो हमारा 3 आवर्स जो है वो टाइम 3 घंटे हमें मालूम नहीं है कौन से 3 घंटे हैं, मतलब पीरियड ऑफ टाइम है, ये पॉइंट ऑफ टाइम नहीं है, तो इसलिए हमने इसके साथ में फॉर लगाया है। तो बहुत सिंपल है, आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे देखिए, अब देखिए प्यारे बच्चों, इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस जो आपके प्रश्नवाचक वाक्य होते हैं, और ये आपको पता है दो टाइप के होते हैं, या तो यस नो का होता है। यस नो का मतलब क्या होता है प्यारे बच्चों? जब हम ये जो हमारा प्रश्नवाचक वाक्य होता है इसका जवाब हम हाँ और ना में दे सकते हैं, लेकिन जो हमारा डब्ल्यू एच ग्रुप होता है प्यारे बच्चों, इसका जवाब हाँ और ना में नहीं दिया जाता। अब जैसे एक बहुत सिंपल सी मतलब किसी और टेंस का वाक्य ले लीजिए, क्या आप स्कूल जाते हो? आप कह सकते हो यस या नो। अगर मैं आपसे कहूँ आप स्कूल क्यों जाते हो, तो आप यस और नो में जवाब नहीं दे सकते। मतलब ये मैंने किसी और टेंस का वाक्य लिया, मान ये मैंने यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का वाक्य लिया। ऐसे आप इसमें भी ले सकते हैं।
तो प्यारे बच्चों, यस और नो का अगर आपका जवाब मिल जाए तो वो आपका हेल्पिंग वर्ब से शुरू होता है, और जब जहां पर आप जवाब जो है यस और नो में ना दे सकें वो वाक्य जो है आपके डब्ल्यू एच ग्रुप से शुरू होते हैं। अब देखिए यस और नो का कोई भी एक आप एग्जाम्पल ले लीजिए। Have they been going, have they been going to school, to school for two days, for two days. ये हमने बना दिया एक कोई भी यस नो का इंट्रोगेटिव सेंटेंस बना दिया है। Have they been going to school, क्या वे दो दिनों से विद्यालय में जा रहे हैं? क्या वे दो दिनों से विद्यालय में जा रहे हैं? तो आप जवाब दे सकते हैं यस या नो, हाँ जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, राइट। तो अब देखिए इसका स्ट्रक्चर, पहले हेल्पिंग वर्ब हैव आ गई, हैव दे के हिसाब से आई प्यारे बच्चों, क्योंकि दे क्या है, दे आपका प्लूरल है। उसके बाद फिर आपका ये सब्जेक्ट तो दे आ ही गया, उसके बाद बीन, ये बीन आ गई आपकी, उसके बाद वर्ब की first form plus I N G, ये गोइंग आ गया आपका। फिर ऑब्जेक्ट इसमें है नहीं प्यारे बच्चों, टू स्कूल, ये आपका एडवर्बियल फ्रेज है, क्योंकि गोइंग के बाद ये गोइंग को ही आगे इसके बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है। एक तरफ से देखा जाए तो ये आपकी वर्ब का कॉम्प्लीमेंट भी हो सकता है, राइट। और ये एडवर्बियल फ्रेज जो है वो आपकी इस वर्ब का कॉम्प्लीमेंट भी है। अब आगे देखिए, उसके बाद सिंस और फोर, यहां पर फोर आ गया प्यारे बच्चों। क्यों आ गया? क्योंकि हमारा टाइम जो है वो टू डेज है, दो दिन, और दो दिन जो है वो पीरियड ऑफ टाइम होता है प्यारे बच्चों, पॉइंट ऑफ टाइम नहीं होता। तो इसीलिए हमने इसके साथ में फोर लगा दिया है। Very simple. आइए अब आपको डब्ल्यू एच ग्रुप का जो आपका सेंटेंस स्ट्रक्चर है वो आपको बताते हैं। बस डब्ल्यू एच ग्रुप में प्यारे बच्चों आप देखिए, इसमें और इसमें कोई खास डिफरेंस नहीं, बस आगे डब्ल्यू एच ग्रुप हमने इसमें लगा दिया है। तो अब इसका कोई भी एक हम एग्जाम्पल ले लेते हैं प्यारे बच्चों।
Has Sita been doing her homework since 6 PM? ये क्वेश्चन मार्क आ गया। Why has Sita been doing her homework since 6 PM? Sita शाम के छह बजे से अपना गृह कार्य क्यों कर रही है? बहुत सिंपल है, ये डब्ल्यू एच ग्रुप आ गया आपका। उसके बाद हमने हैज और हैव में से हेल्पिंग वर्ब हैज लगा दी क्योंकि सीता के हिसाब से लगाई है। और उसके बाद हमारा सब्जेक्ट आ गया सीता, फिर उसके बाद बीन लगा दिया हमने, उसके बाद वर्ब की first form plus I N G doing आ गया। यहां पर ऑब्जेक्ट बिल्कुल दिया हुआ है, हर होमवर्क, ये आपका ऑब्जेक्ट है। उसके बाद सिंस और फॉर में से ये आपका सिंस आ गया प्यारे बच्चों। क्यों आ गया? क्योंकि 6 पीएम जो है वो डेफिनेट टाइम है, शाम के 6 बजे, बिल्कुल डेफिनेट पॉइंट ऑफ टाइम है, तो इसलिए हमने इसके ऊपर सिंस लगा दिया। So simple. आइए बच्चों, अब हम देखेंगे जो इंट्रोगेटिव और नेगेटिव दोनों सेंटेंसेस होंगे, आइए हम उनको भी देख लेते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये आ गया हमारा इंट्रोगेटिव और नेगेटिव सेंटेंसेस, यानी प्रश्नवाचक वाक्य भी रहेगा और उसमें साथ-साथ में नोट भी रहेगा। तो इसका यस और नो, ये भी दो टाइप का है, यस और नो टाइप का भी और डब्ल्यू एच ग्रुप का भी है, दोनों फैमिलीज हैं। तो यहां पर यस नो टाइप का जो है उसका सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या रहेगा? सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, फिर आ गया आपका नॉट, उसके बाद आ गया बीन। प्यारे बच्चों, ये नोट जरूर याद रखना है, ये हमेशा, अब देखिए ये बीन से पहले आएगा, बीन के बाद नोट मत लगा देना, गलत हो जाएगा वो। और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, उसके बाद ऑब्जेक्ट अगर है तो बिल्कुल अच्छा है, नहीं है तो कोई बात नहीं क्योंकि वर्ब के ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद सिंस और फॉर, ये टाइम के लिए आ गया आपका, और फिर उसके बाद टाइम आ गया आपका। आइए आप इसका कोई भी एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं। Has the gardener Has the gardener not been watering the plants, the plants since morning, since morning. और लास्ट में आ गया आपका साइन ऑफ इंटरोगेशन। क्या माली जो है पौधों को सुबह से पानी नहीं दे रहा है? क्या माली पौधों को सुबह से पानी नहीं दे रहा है? अब देखिए प्यारे बच्चों, ये आपका आ गया हेल्पिंग वर्ब, ये आ गया आपका सब्जेक्ट द गार्डनर, सिंगुलर है, हैज आ गया उसकी वजह से। फिर आपका आ गया नॉट, फिर आपका आ गया बीन, फिर वर्ब आ गई वाटर और वाटर के साथ I N G लगा दी। उसके बाद आ गया ऑब्जेक्ट द प्लांट्स, फिर आ गया आपका टाइम सिंस, और मैंने आपको पहले भी बताया था कि मॉर्निंग डेफिनेट टाइम होता है, पॉइंट ऑफ टाइम होता है, तो इसलिए इसके साथ में सिंस का प्रयोग होता है। Very simple. आइए अब हम लास्ट स्ट्रक्चर देख लेते हैं डब्ल्यू एच ग्रुप से रिलेटेड। तो इसमें, इसमें कोई फर्क नहीं होता प्यारे बच्चों, सिर्फ डब्ल्यू एच ग्रुप जो है वो एडिशनल जुड़ जाता है। अब इसका भी एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं, कोई भी ले लेते हैं। Why have the students, why have the students not been making a noise for 2 hours? विद्यार्थी 2 घंटे से शोर, शोर क्यों नहीं कर रहे हैं? अच्छा, बच्चे तो बहुत ज्यादा शोर करते हैं प्यारे बच्चों, लेकिन वाक्य ऐसा है कि विद्यार्थी पिछले 2 घंटे से, पिछला नहीं है, 2 घंटे से शोर क्यों नहीं कर रहे हैं? तो डब्ल्यू एच ग्रुप आ गया।
हैज़ और हैव में से अब प्यारे बच्चों the students ये आपका प्लूरल है तो इसके साथ क्या आ जाएगा? हैव आ जाएगा। ये आपका सब्जेक्ट आ गया, उसके बाद आपका नोट आ गया, फिर बीन, ये बीन आ गया, उसके बाद आपकी वर्ब आ गई मेकिंग, ये आपका ऑब्जेक्ट आ गया, फिर आपका सिंस और फॉर में से क्योंकि फॉर आएगा टू आवर्स, ये आपका पीरियड ऑफ टाइम होता है, तो फॉर टू आवर्स। तो प्यारे बच्चों ये आपके सेंटेंस स्ट्रक्चर थे और ये आपका कंप्लीट जो टेंस था वो मैंने आपको बता दिया है। सारे इसके हमने रूल देख लिए हैं, इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या होता है, कैसे कैसे इसमें सेंटेंसेस होते हैं, और हर चीज को विद एग्जाम्पल हमने अच्छे से जान लिया है। अब प्यारे बच्चों जितने भी सेंटेंस स्ट्रक्चर इसमें आपने छह आपने सेंटेंस स्ट्रक्चर पढ़े हैं, हर सेंटेंस स्ट्रक्चर के ऊपर आप फाइव, एटलीस्ट फाइव यानी थर्टी सेंटेंस आप बनाएंगे। थर्टी सेंटेंसेस जो हैं वो आप अपनी होमवर्क की कॉपी के अंदर लिखेंगे, राइट। ये आपका होमवर्क रहेगा।
और हाँ प्यारे बच्चों, ये आपकी एक प्रैक्टिस एक्सरसाइज रहेगी। ये आपके 15 सेंटेंसेस हैं और इसमें प्रेजेंट इंडेफिनिट से लेकर के प्रेजेंट Perfect Continuous तक, यानी आपके पूरे चार टेंसेस की जो सीरीज़ थी प्रेजेंट की, जो हमने अभी-अभी कंप्लीट की है, ये 15 वाक्य जो हैं, ये सेंटेंसेस जो हैं वो आपके उन चार टेंसेस से हैं। तो, तो प्यारे बच्चों ये आपको होमवर्क के रूप में करने हैं और इसको मेरे व्हाट्सएप के ऊपर आपको भेजना भी है। Thank you very much, have a nice day.